Hello everyone and welcome back in our YouTube channel Exam Informer Nitesh. मैं आप सभी लोगों को बता दूं, जैसा कि कल मैंने आप सभी लोगों को बताया था दिन में कि कल शाम में आप सभी लोगों का सात बजे से साढ़े दस बजे तक सभी सब्जेक्ट का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। इसमें से दो तीन सब्जेक्ट का रिजल्ट जारी नहीं किया गया है बीपीएससी के द्वारा। तो मैं आप सभी लोगों को बता दूं, नाइन टेंथ में सिर्फ मैथ्स और साइंस और इलेवन ट्वेल्थ में दो तीन सब्जेक्ट है, इसका रिजल्ट जारी नहीं किया गया है। तो वही आज के इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूँ कि आप सभी लोगों का जो रिजल्ट है अभी तक जारी क्यों नहीं किया गया है। जो एक सोर्स से जो इन्फॉर्मेशन मिली है उसके रिगार्डिंग मैं आप सभी लोगों को बताऊंगा कि आप सभी लोगों का रिजल्ट अभी तक जारी क्यों नहीं किया, देरी क्यों हो रही है और कट ऑफ कितना जा सकता है सोशल साइंस का नाइन टेंथ का। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। अब देखिए, बात ये हुआ है कि जैसे ही आप सभी लोगों का एग्जामिनेशन हुआ, ज़्यादा टाइम हुआ नहीं था, उसके बाद एक नोटिफिकेशन निकाल दिया गया था बीपीएससी के द्वारा कि हम लैंग्वेज खारिज कर रहे हैं। और लैंग्वेज खारिज करने के बाद उसके बाद उन्होंने एक क्वालिफाइंग परसेंटेज भी जारी किया था कि इतना हमारा क्वालिफाइंग परसेंटेज है। और उसके जस्ट दो दिन बाद ही उन्होंने आकर के अनाउंस कर दिया था कि हमारा जो है कि रफ आइडिया तैयार हो चुका है, हम जो है कि रिजल्ट जारी करेंगे। बट उनका जो रफ आइडिया है बहुत मिनिमम यानी कि बहुत कम सब्जेक्ट का ही बना था जिसका वो जो है कि रिजल्ट जारी करने वाले थे। तो वो तीन दिन से आ रहे हैं, पहले पहले कुछ कुछ ट्वीट हो जाता है। इसकी ये देखिए परसों का ट्वीट है और जी जिस जिस सब्जेक्ट का कल ट्वीट किया गया था कल आ, उसी सब्जेक्ट का रिजल्ट जारी किया गया था। तो वैसे ही आज जो ट्वीट हुआ जिसमें आप सभी लोगों का साइंस भी है, सॉरी सोशल साइंस है, मैथ्स है और इलेवन ट्वेल्थ के दो तीन सब्जेक्ट है जिसका आज रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो जो आप सभी लोग पूछ रहे थे कि डिले इसलिए हो रहा है तो क्योंकि नवासी हज़ार पाँच सौ छिहत्तर कैंडिडेट ने जो है कि इस बार टोटल फॉर्म अप्लाई किए हैं एस एस टी में, और ये बहुत बड़ा अमाउंट है। यानी कि अगर देखें तो सबसे ज़्यादा कैंडिडेट इस बार एस एस टी में ही अप्लाई हुए हैं फॉर्म, ठीक है। तो इससे कारण रिजल्ट नवासी हज़ार में से 1950 कैंडिडेट को रिजल्ट देना है, यानी कि नवासी हज़ार में से 1950 कैंडिडेट को सिलेक्शन करना है। तो वहाँ पर थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि इस बार का अलग पैटर्न है बीपीएससी का, कुछ समझ में भी नहीं आ रहा है मुझे भी, क्योंकि मैंने पूरा पेपर का एनालिसिस करा सब सब्जेक्ट का, तो किसी का सेम कट ऑफ हो गया है, गर्ल्स में किसी को रिजर्वेशन होने के बाद भी कट ऑफ सेम हो गया, तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं उसको एनालिसिस करने में। तो वो अभी उसके ऊपर मेरा चल रहा है, उसके ऊपर नेक्स्ट वीडियो आएगी, मैं आप सभी लोगों को बताऊंगा किस पैटर्न से बीपीएससी ने को जो है कि कट ऑफ जारी किया है। तो वो अदर मैटर है, अभी आप सभी लोगों का रिजल्ट ही तैयार नहीं हुआ था, इसके लिए कल वेबसाइट पर अपलोड नहीं हुआ। अगर रिजल्ट तैयार हो गया रहता तो कल आप सभी लोगों का जो है कि रिजल्ट जारी कर दिया गया रहता। तो मैं आप सभी लोगों को बता दूं जो रिजल्ट तक था आप सभी लोग कि हमारा रिजल्ट कब तक आएगा, तो आज जो है कि आप सभी लोगों का शाम में रिजल्ट आने के चांसेस है। शाम में सात बजे से साढ़े दस बजे के बीच में आप सभी लोगों का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। उसके बाद बात ये हुआ है ना कि बहुत सारे जो एग्जामिनेशन के जो रिजल्ट जारी किए हैं इसमें बहुत सारे कैंडिडेट फेल भी हुए हैं। फेल होने का मतलब in the sense of seat खाली रह चुका है। अब जो सीट खाली रहा है इसके ऊपर अब हम लोग आवाज़ उठा ही रहे हैं कि जो है कि इसका आ, क्या जारी किया जाए, वेटिंग लिस्ट जारी किया जाए। और इसके ऊपर धरने पर भी बहुत सारे कैंडिडेट पटना वगैरह में बैठे हुए हैं। और अगर ये हो जाता है ना, वेटिंग लिस्ट आ जाती है तो मैं लिख के देता हूँ, जो 10 से बीस हज़ार सीट खाली बचेगा उसमें जो वैसे कैंडिडेट जो एक नंबर, दो नंबर, आधा नंबर से छठे हैं, उन अभ्यर्थियों का इसमें सिलेक्शन हो जाएगा। और मैं फिर से वो बहुत खुश हो जाऊँगा कि जो कैंडिडेट इस बार जिनका मौका छूटेगा, क्योंकि तिरासी नंबर लाने के बाद जिसका रिजल्ट नहीं आता उन्हें बहुत अखरता है, एक तो उनका मौका चला जाता है, बट अगर वेटिंग लिस्ट आ जाता है तो उन लोगों का रिजल्ट उसके अंदर आ जाएगा and then I am happy, ठीक है। तो हमने आवाज़ भी उठाया, बट जो गवर्नमेंट है, विभाग ने डायरेक्ट बोल दिया कि नहीं, वन जॉब वन रिजल्ट अभी संभव नहीं है, इन लोगों का ज्वाइनिंग हो जाएगा और फिर जो सीट बचेगा उस सीट को हम अगस्त में लेकर के आएंगे। तो इसके ऊपर सभी लोग आवाज़ उठा रहे हैं, आप सभी लोगों को भी आवाज़ उठाना चाहिए। अगस्त में नहीं, इसको ये प्रोसेस कंप्लीट कराने के बाद ही, जैसे कि आज से आप सभी लोगों का डीवी का भी सिस्टम स्टार्ट हो चुका है, डीवी है आज सिक्स टू एट वालों का, तो आज से ही जैसे ही डीवी कंप्लीट होता है, वेरिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद इसको फिर से एक वेटिंग लिस्ट निकाली जाए और वेटिंग लिस्ट में जो कैंडिडेट मतलब जो सीट बचा हुआ है और उस सीट पे उस कैंडिडेट का सिलेक्शन करवाया जाए जो एक दो नंबर से छूटे हुए हैं, क्योंकि उनका एक मौका चला जाएगा, ठीक है। अब अगर हम लोग बात करें सोशल साइंस की, तो आप सभी लोग यहाँ पर देख सकते हैं टोटल जो है कि नवासी हज़ार पाँच सौ छिहत्तर फॉर्म अप्लाई हुआ है। आप सभी लोग यहाँ पर देख सकते हैं नवासी हज़ार पाँच सौ छिहत्तर पोस्ट फॉर्म अप्लाई हुआ है, जिसमें वैकेंसी कितनी है उन्नीस सौ पचास। एक सीट पर अगर कंपटीशन देखें तो पैंतालीस कैंडिडेट का कंपटीशन है, ठीक है। आज मॉर्निंग से ही दो तीन वीडियो अपलोड करा है तो खांसी टाइप हो रहा है, इसके लिए आवाज़ जोर से नहीं निकल पा रही है। तो मैं आप सभी लोगों को बता दूँ, एक सीट पे जो है कि 45 कैंडिडेट है, यानी कि यहाँ पर कंपटीशन बहुत टफ है, वेरी टफ है आप सभी लोगों का ये सेक्शन। और इसका जो कट ऑफ है मैं लिख के दे सकता हूँ, अभी तक कोई प्रिडिक्ट नहीं किया होगा। मैंने जो प्रिडिक्शन किया है अभी तक हिस्ट्री वगैरह का भी कट ऑफ सेम था, और जो कट ऑफ प्रिडिक्शन सेम कहाँ, सेम मतलब डिस्टर्ब कहाँ पे हो रहा है मैं आप सभी लोगों को बता देता हूँ। एस सी एस टी में, सिर्फ एस सी एस टी में मेरा डिस्टर्ब हुआ नहीं तो बाकी सारे कैटेगरी का मेरा कट ऑफ का प्रिडिक्शन सटीक रहा है, एनालिसिस एनालिसिस जो है कि ठीक ठाक रहा है। बट सिर्फ एस सी एस टी वालों को क्या है ना, कभी कभी मेल फीमेल का सेम हो जा रहा है और कभी कभी वो लोग डिफरेंट कर दे रहे हैं। अब वो लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं, किस बेसिस पे कट ऑफ कैलकुलेट कर रहे हैं, उसके ऊपर भी मैं लगा हुआ हूँ। जैसे पता चलता है, वैसे आज शाम को तो आप सभी लोगों का रिजल्ट आ ही जाएगा, टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। एंड मैं आप सभी लोगों को बता दूं, इस बार एस एस टी में कंपटीशन बहुत ज़्यादा है नाइन टू टेंथ में, इसी के कारण इस बार कट ऑफ ज़्यादा जाने के चांसेस है, ठीक है। क्वालिफाइंग मार्क्स मैंने आप सभी लोगों को बता दिए थे, you are का फोर्टी परसेंट था और पिछड़ा वर्ग के जो उम्मीदवार हैं इनका thirty six point five percent था, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के जो उम्मीदवार थे इनका थर्टी फोर परसेंट था और अनुसूचित जाति और महिला दिव्यांग इनका जो है कि थर्टी टू परसेंट था। अब मैं आप सभी लोगों को बताता हूँ कट ऑफ कितना जा सकता है। देखिए एग्जाम का पैटर्न और पेपर का लेवल मैंने आप सभी लोगों को प्रीवियस सारे वीडियोस में बता दिए हैं, आप सभी लोग सर्च करेंगे तो अपना चैनल का वीडियोस आ जाएगा। वैसे भी मैंने अभी तक सबसे पहले जितने भी सब्जेक्ट के रिजल्ट जारी किए हैं, सबसे पहले वेबसाइट से पहले आप सभी लोगों को यूट्यूब पर प्रोवाइड करवाया। मेरे जो साइबर सिक्योरिटी के जो सेल में जो मेंबर्स काम करते हैं, उन वो लोग क्या करते हैं ना, जैसे ही रिजल्ट जारी हुआ वेबसाइट पे वो लोग डाउनलोड कर लेते हैं एंड then मुझे सेंड कर देते हैं। अब उसके बाद क्या होता है ना, एक ही साइट को जब बार बार लो, लोग लॉगिन करके जब खोलते हैं तो साइट हो जाता है क्रैश। तो आप सभी लोग बोलते हैं कि सर रिजल्ट शो नहीं कर रहा, आप कहाँ से बता दिए। तो यही है आपके लिए साइबर मतलब ऑफिशियल वेबसाइट पर खोले रहते हैं, बैठे रहते हैं कि जैसे ही कुछ इन्फॉर्मेशन आए आप सभी लोगों को अपडेट किया जाए। हमारा काम ही यही है। एंड अब मैं आप सभी लोगों को बताता हूँ पेपर लेवल के बारे में। तो पेपर लेवल मैंने आप सभी लोगों को बता दिया है, लैंग्वेज यहाँ से आप सभी लोगों को हटा दिया है। अगर मेरिट की बात करें कि मेरिट कैसे बनेगा, तो आप सभी लोगों का जीएस का नंबर और सब्जेक्ट के पेपर का नंबर जोड़ के आप सभी लोगों का मेरिट बनने वाला है। अगर किसी भी दो कैंडिडेट का नंबर सेम हो जाता है तो उसका लैंग्वेज का पेपर देखा जाएगा, और अगर फिर लैंग्वेज का पेपर भी सेम हो जाएगा तो फिर उसका जो है ना डेट ऑफ बर्थ देखा जाएगा, और डेट ऑफ बर्थ अगर सेम हो गया ना, सॉरी डेट ऑफ बर्थ जिसका ज़्यादा होगा उसका रिजल्ट आएगा। ठीक है, अब मैं आप सभी लोगों को बताता हूँ इस बार का कट ऑफ कितना जा सकता है यूआर का। तो यूआर का मैं आप सभी लोगों को बता दूँ, आप सभी लोगों का जो कट ऑफ है वो नब्बे से चौरानवे नंबर के बीच में रहने वाला है। अगर हम लोग इसके फीमेल की बात करें, यूआर फीमेल की बात करें तो पचहत्तर नंबर से लेकर अस्सी नंबर के बीच में रहेगा। आगे बात कर लेते हैं, नेक्स्ट कैटेगरी है E W S. E W S से मैं आप सभी लोगों को बता दूँ, आप सभी लोगों का जो कट ऑफ है वो सतहत्तर नंबर से लेकर अस्सी नंबर के बीच में रहने वाला है। ई डब्ल्यू एस फीमेल की अगर हम लोग बात करें तो आप सभी लोगों का जो कट ऑफ है वो सत्तर नंबर से लेके पचहत्तर नंबर के बीच में रहेगा। आगे बात कर लेते हैं, नेक्स्ट कैटेगरी है E B C. E B C में मैं आप सभी लोगों को बता दूं, आप सभी लोगों का जो कट ऑफ है वो सतहत्तर से लेके बिरासी नंबर के बीच में रहने वाला है, और ई बी सी फीमेल का जो कट ऑफ है वो पैंसठ से लेके सत्तर नंबर के बीच में रहने वाला है। आगे बात कर लेते हैं, नेक्स्ट कैटेगरी है बी सी। बी सी में मैं आप सभी लोगों को बता दूं, आप सभी लोगों का जो कट ऑफ है वो अस्सी से लेके पचासी नंबर के बीच में रहने वाला है। और अगर हम लोग बीसी फीमेल की बात करें तो आप सभी लोगों का जो कट ऑफ है वो 73 से लेकर 75 नंबर के बीच में रहने वाला है। आगे बात कर लेते हैं नेक्स्ट कैटेगरी एससी। एससी में मैं आप सभी लोगों को बता दूं, आप सभी लोगों का जो कट ऑफ है 73 नंबर के आसपास रहेगा। एससी फीमेल का जो कट ऑफ है वो 55 से 60 नंबर के बीच में रहेगा। आगे बात कर लेते हैं next category S T. S T में मैं आप सभी लोगों को बता दूं, आप सभी लोगों का जो कट ऑफ है वो पचपन नंबर से लेकर साठ नंबर के बीच में रहेगा, और S C S T female का जो है कि पचास से लेकर पचपन नंबर के बीच में रहने वाला है। आज के इस वीडियो में मैंने आप सभी लोगों को बता दिया है कि आप सभी लोगों का रिजल्ट डिले क्यों हो रहा है, किस कारण से आप सभी लोगों का रिजल्ट हो, लेट हो रहा है, और कट ऑफ कितना जा सकता है, कब तक आएगा आप सभी लोगों का सोशल साइंस का रिजल्ट। अगर आप सभी लोगों को इसके अलावा इसके अंदर कोई भी क्वारीज है तो आप सभी लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम है तो आप सभी लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। एंड ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में ये वीडियो शेयर करना ना भूलिएगा। इससे जो है कि मुझे भी मोटिवेशन मिले आप सभी लोगों की तरफ से। एंड then मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।